हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि जो VestaCP का मेल अकाउंट है उसको आप अपने Gmail में कैसे ऐड कर सकते हो। उससे क्या होगा क्या कि आप Gmail के थ्रू ही आप मेल सेंड कर कर सकते हो, आपको बार बार राउंड क्यूब वगैरह ओपन करने की नीड नहीं होगी। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, तो यहाँ पे आते हैं, अपना राउंड क्यूब यहाँ पे ओपन है एंड यहाँ पे आते हैं आपके Gmail में, जिस भी Gmail अकाउंट पे आपको ऐड करना है। अभी जब आप कंपोज पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे एक टू सेक्शन आ रहा है, एक सब्जेक्ट का आ रहा है एंड वो बॉडी आ रही है, यहाँ पे अदर कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो उस आ, ये वाला अकाउंट यहाँ पे ऐड करने के लिए क्या करना होगा, सेटिंग पे क्लिक करना है, सी ऑल सेटिंग पे क्लिक कर देना है एंड उसके बाद अकाउंट एंड इंपोर्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन है, यहाँ पे आप कोई अदर Gmail का अकाउंट यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ओके, यहाँ पे आ, आप ऐड ए मेल अकाउंट पे आपको क्लिक करना है और इसका जो ये है मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ, वो यहाँ पे डालना, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे ये POP3 का यूज़ ले रहा है, import mail from the POP3, तो मैं इसको करता हूँ नेक्स्ट। अभी ये पूछ रहा है यूज़र नेम, तो जो अपना यूज़र नेम है जब आप इस पर क्लिक करते हो, एड, एडिट पे क्लिक करते हो तो जो यूज़र नेम है वो अपना यही है। ओके, यूज़र नेम डाला मैंने, पासवर्ड जो अपन ने यूज़ किया था वो ये, ये वाला किया था जब आपने क्रिएट किया था एंड जो होस्ट नेम है वो ये है। ओके, लीव ए कॉपी, इसमें मैं चेक मार्क करता हूँ, ऐड अकाउंट पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, यहाँ पे आ रहा है कि mail account edit successfully, yes I want to, तो यहाँ पे ये कि ओ टी पी सेंड करेगा एंड यहाँ पे मैं इसका नाम रख देता हूँ एडमिन, यहाँ पे नाम भी आप रख सकते हो। नेक्स्ट स्टेप पे मैं क्लिक करता हूँ ना, ओके ये ऑलरेडी ऐड हो गया। ओके, एस एम टी पी क्या पूछ रहा है यहाँ पे, तो जो होस्ट नेम है वो तो यही है, विकास जो अपना डोमेन का नाम है वो वही होस्ट नेम है एंड ये अपना हो गया यूज़र एंड जब password is this one, password मैंने यहाँ पे डाला, टीएसएल पे आप क्लिक कर दो, ऐड अकाउंट पे आप क्लिक कर दो। ओके, अभी ये चेकिंग कर रहा है T T I T S L वगैरह, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एस एस एल करता हूँ, उसके बाद चेक करते हैं अपन। आप चेंज वगैरह करके यहाँ पे देख देख लेना।
ओके, यहाँ पे फिर मैं फोर ट्वेंटी फाइव चेक करता हूँ और अनसिक्योर कनेक्शन यहाँ पे करता हूँ बिकॉज यहाँ पे ये दोनों में नहीं नहीं हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे ये हो गया है कंफर्म। तो यहाँ पे जब आप राउंड क्यूब चेक करोगे तो एक मेल आपको आएगा, ये रहा। ठीक है, तो मैं इसको करता हूँ please click on the link to confirm, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा कंफर्म अपने को करना है। ओके, सो कंफर्म हो गया है। अभी मैं क्या करता हूँ, जब मैं अभी कंपोज पे क्लिक करूँगा, चलिए जी मैं इसको रिलोड कर लेता हूँ थोड़ा। रिलोड करने के बाद कंपोज पे अपन क्लिक करते हैं। ओके जी, जब आप कंपोज पे क्लिक करोगे तो देखो अभी फ्रॉम वाला आ गया, तो आपको अभी सेलेक्ट करना है कि कौन कौन से से आपको मेल सेंड करना है। तो मैं क्या करता हूँ, एक मेल आईडी इधर खो खोल लेता हूँ। तो जैसे एक तो मैं Vikash Nehra से सेंड करूँगा, जैसे हाई का एक मेल मैं सेंड करता हूँ, सब्जेक्ट में कुछ भी डाल दिया एंड सेंड पे मैंने क्लिक कर दिया। अभी तो जो मेन वाली आईडी है ना उससे मैं कर रहा हूँ send. Okay wait a second, okay ये टू में टू में मेरे को मेल आईडी डालनी है। वेट अ सेकेंड, मैंने कॉपी किया एंड टू में मैं मेल आईडी मैंने डाल दी, सब्जेक्ट मैंने ये डाल दिया एंड सेंड पे मैंने क्लिक कर दिया। अभी मैं मैंने जो मेल सेंड किया है वो अपने जी जी Gmail से किया है। तो मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ, मेल आते ही दिखाता हूँ आपको, या फिर स्पैम में चेक कर लेते हैं। नहीं मेल आएगा इसका, ये आ गया। तो ये आया है अपना अपनी Gmail से, इस वाले Gmail से आया है। ठीक है, अभी क्या करता हूँ, मैं कंपोज पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जो फ्रॉम वाला है मैं चेंज कर देता हूँ कि मेरे को इससे सेंड करना है, जो मेरा मेल मेल अकाउंट है ना इससे मेरे को सेंड करना है। तो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया, सब्जेक्ट में टू में मैंने रख दिया ये मेल अकाउंट जिन पे अपने को सेंड करना है, सब्जेक्ट आपको यहाँ पे रखना है थैंक्स, एंड यहाँ पे कुछ भी मैंने डाल दिया एंड सेंड पे मैंने क्लिक कर दिया। तो ये देखो मेल सेंड यहाँ पे दिखा रहा है। अभी आते हैं दोबारा से चेक करते हैं, स्पैम चेक करते हैं। ठीक है, रिफ्रेश करते हैं अपन, दोबारा से यहाँ पे आते हैं, चेक करते हैं कि स्पैम में तो नहीं आया। तो ये दे देखो स्पैम में आ गया है यहाँ पे। एंड यहाँ पे देखो अभी किससे आ रहा है, ये फ्रॉम में ये है। ठीक है, और किसको आया है इसको देख। तो आप Gmail का यूज करके भी आप इसके थ्रू सेंड कर, कर सकते हो। अगर आपको अभी इसको डिलीट करना है तो सी ऑल सेटिंग में जाना, दोबारा से अकाउंट इस पर क्लिक करना है एंड डिलीट पे आपको क्लिक कर देना है। ओके, तो वो डिलीट हो जाएगा। या फिर आप ऐड अनदर अकाउंट पे जब आप क्लिक करते हो तो आई थिंक ये Google holders to access your account.
उस उसके लिए है। ओके, तो आप ट्राई कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे ऑप्शंस हैं, तो मैंने ये ये वाला किया है। ओके, तो यहाँ पे ये देखो ये भी यहाँ पे भी अपना ऐड हुआ था। जैसे ही आप ऐड है मेल अकाउंट करते हो ना, तो यहाँ पे भी आपका ऐड होता है। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ। आप इसको डिफ़ॉल्ट भी बना सकते हो। जब आप कंपोज पे क्लिक करोगे तो जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है ना सिलेक्टेड एक, तो उसको आप डिफ़ॉल्ट भी बना सकते हो। तो मैं इसको भी यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। ओके, तो ऐसे आप इसको Gmail पे भी ऐड कर सकते हो एंड उसके थ्रू सेंड कर सकते हो। आउटलुक वगैरह में तो आप ऐड कर सकते हो, ये सारी डिटेल यूज़ करके आप कहीं पे भी इसका IMAP S M T P डाल सकते हो।